लोकतंत्र को शर्मसार करने वाली ये तस्वीरें बिहार विधान सभा से आई हैं जहां सदन में माननीय विधाईकों ने सदन के घरिमा को तार तार कर दिया यो तो सदन होता है जर्मता की आवाज उठाने के लिए लेकिन सत्ता पक्ष और विपक्ष्वे के विधाईकों ने सदन को अखाड़ा बना दिया हद तो तब हो गई जब बीजपी विधाईक लखेंदर पास्वान ने हंगामा करते हुए माइक को तोड़ दिया अब इस पर विधान सभा के अध्यक्ष ने कहा कि इस पर कारवाई होगी अब जो है माइक तोड़ने का काम किया है या बिल्कुल गलत है या गलत है इसलिए बाज्य होकर के आपके उपर आसन करवाई करने के लिए बाज्य हो जाएगा दरसल भी हर विधान सभा के बजट सत्र में आज का दिन भी काफी अंगामेदार रहा सदन की कारेवाई फिर से शुरू होने के बाद हंगामे और माइक तोड़ने के आरोप में विधान सभा के अध्यक्ष ने बीजपी विधायक लखेंदर पासवान को दो दिनों के लिए सदन की कारेवाई से निलंबित कर दिया है इसके बाद हंगामा करते हुए बीजपी के विधायकों ने सदन से वॉक आउट किया लखेंदर पासवान पातेपूर से बीजपी के विधायक है वही कारेवाहिस थगित होने के बाद बीजपी ने सत्ता पक्ष पर कई गंभीरा रोप लगाए सदन के बाहर मीडिया से बात करते हुए नेता पृतिपक्ष विजय सिनहा ने कहा कि माईक तोड़नी की बात गलत है सत्ता पक्ष के विधायकों ने हमारे दलित विधायक को गाली दी धमकी दी उन्होंने कहा कि सरकार का काम सदन चलाना है तो सत्ता पक्ष के विधायक वेल में क्यों आए उन्होंने कहा कि राज्यों में जंगल राज है अपराधियों के सरकार भ्रमित करने का काम कर रही है लेकिन जनता सब देख रही है इदर लकेंदर पासवान ने पनी सफाई में कहा है कि वो आंगन बाडी सेवी काओं के मान दे को बढ़ाने की मांग कर रहे थे और उस दौरान उनका माइक बंद हो गया सत्ता पक्ष की ओर से मेरे लिए अभद्र शब्दों का इस्तमाल किया गया गालिया दी गए उन्होंने कहा कि मैंने माइक तोड़ा नहीं माइक खुल गया वहीं इस वीडियो को देखे दो इसमें साफ दिख रहा है कि बिहार विधान सबाक्या ध्यक्ष बीजोपी विधाइक पर माइक तोड़ने वाली बात को सही ठैराते हुए उन पर कारवाई की बात कर रहे है लखनर पासवान जी लेकिन ऐसे में ये सवाल ये भी उठता है कि लोक तंत्र के मंदर में जब माननीये इस तरह की हरकत करेंगे तो जनता फिर उन पर क्या पेक्षा रखेगी नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24